पार्थ कहां है पार्थ हमको नहीं दिख रहा है बाबू ओय पथू कहां है पार्थ कहां है आपने पार्थ को देखा क्या अरे यह क्या है दिखिए गई सामने क्या आगया हमको पार्थ दीख नहीं जाएं पार्थ की खाली हशी दीख रही है बाबू बाबू कहां है बबा पार्थ को देखा आपने पार्थ कहां है बबाबू बबू कहां है इसमें क्या देखे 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 इसमें था इसमें कैसे गुजगिया था कहां गंदा हुआ है इसमें पैसे कहले रहा है कहल गया था मार्केट ना इसलें पैसे डाला है से ओ बिस्कीट फोर दिये हो आप यह चौथ है चौथ कुर्सी पापा ना चौथ पर कुर्सी लगा दिये हैं कुर्सी लगा दिया है चौक पर आप सो के उठ गया है कि फैन बंद किया है अब फैन बंद हो गया है इसे बिस्कित है अभी ममा जारव लगा देगी ना सब से ही हो जाएगा इस सब्सक्राव है उस सब्सक्राव पता ना क्या है अभी लगरा पार्थ को निदा रहा है जल्दी आ इधरा बातरूम जाएगा करेगा तो जाओ जल्दी पैंट खोल गए नहीं जाओ नहीं जाओ दिखाओ तो कहां लगा है भूत कट लिए भूध कट लिए है वहां ब्लेक भ्लेक हो गया भूत कट लिए इसलिए ममा कहती है यह साइच जीज़े इधर उधर नहीं करते हैं छिल जाता है पैर में भी चोट उसी के वजय से लगा है पैर में भी चोट ना उसी के वजय से लगा पैर में भी लगा है ना आपके वो गाड़ी है ना नुकीला है और आप उसको उठा पटक देते हो इसलिए वेल्कम बैक तो मैं चैनल कैसे आप लोग आई होप आप लोग अच्छ होंगे हम बहुत बढ़िया हैं और आज है टीजडे और इनका है फास्ट और हम जा रहे हैं किचिन में खोद के लिए केवल खाना बनाने क्योंकि अखेली बनाना है तो राइस बनाएंगे सिंपल सा क्योंकि फिर नहा के आओ और फिर सारी चीज़े करो तो थोड़ा अवह लगता है सोचा कि नहाने से पहले सब को जैसे काटना हो रहे हैं काट लेते हैं तो थोड़ा फ्रेस सा ज्यादा लगता है इसलिए और पार देख रहा है टीवी देख लीजी आप लोगोंने हम लोग सेकplin मतर है लगता है फोड़ा है ऐसी काम के लिए अध्यर कर देख और मतर को नहीं बनता है क्या हूआ थी बच वांता कि प्रसों अलप ₱ जादा कम ब्रसों ह्तों की डिखेंका सोन थे नहीं के मठा है टो नहीं कुल छू नियवा चूले जाता है इसलिए सोजाए कि चलो आज पुलाओ बना ले देगा एक अलगसा टेस्ट भी आएगा और प्लस इजी भी होगा बनाना तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना और आप लोग देखो इधर कितना सारा बर्तन दो के रखाया मैंना सूखने के लिए मतलब ऐसे ना सूख जाता है मैंना सी चार्ट करते हैं काम आज का सबसे पहला कुकर को रखें के गैस पर तो हमने इस तो ब्चण नेतकी कि लिए कर घाळ ने के लिए ने का खरे मसाले arises कि अ वाहन ए स्चान spins ने एक जी लांग से सरफे नेी या तो मिलाज पढ़ेगा झाली टिंझाली कारे पह़र से प्रस्काइब तो लिग वाटले निगाएं निकालना चाहिए था निकाल दिया तो मंगरेल निकाल दिया निगाएं लिग तो तारिमेश अब इस में जाएगी तेज पद्दा यह बहुत ज़रूरी है यह तेज पद्दा दाल सीनी का इत्ता सा टुगड़ा है ज्यादा नियुक्त इन सारे चीजों को उठा के हम डाल देंगे कुकर में कुकुकर गरम हो गया और इसमें जाएगा यह जीरा एक छोटा चमाश जाएगा ज्यादा नहीं जाएगा आप घी में बनाना चाएगा दो अभिल दुरश का गहाई चाहते हैं तो ग्यादी में बनाना चाहते हैं तो अब हाएगे सम लगों म्यजित कभड़ास तो यह राओं दोलन की दोना मॉट्स्टरोलल दाले में अर इसमिन थोड़ास धी ढल राह ज़ाया कुलाओं में घीर है तद जादा टेस्टी लगता है अब इसमें जाए गई है लसुन और अधरसका पेस्ट हमारे पर सहरी मिस्ची नहीं थी इसलिए हमने यही सारे चीजा कीज़ होती है तो हमारे मिस्ची डालते बट नहीं है तो नहीं है काम तो ऐसी चलाना पड़ेगा एसी चला लेंगे अचल शेलिए आज को मेडियम रखे, आज को तेज ना रखे, क्योंकि अभी भूनना है थोड़ा सा, यह लगी भून गया है, और अब इसमें डाल देंगे हम, यह सुख्य हुए माटर, शुखाव हुए मटर इसलिए पहले डालाना, कीकि यह पकने में ज़्यादा टायम लगता है ज़्यादा टायम अजलेगे मटर को बिच्छ अलुम का जल्दी पकता है भट जल्दी पकता है पहले मटर को हम खोड़ेते भूनेंगे अच्छे से उसके बाद इसमें पयाज को ड तो देखिए मतर कैसी भून गया है एकदम अच्छे से भून गया है और यह सौफ्ट भी हो गया थोड़ा तो इसमें अब हम प्याज डाल देंगे और टमाटर भी डाल देंगे साथ में कुछ पुलाओं में कुछ लेना देना नहीं होता है कि अब कब कोई चीज डाल रहा हू अलू जो भी चीज़े वर सी Comics नहीं पक जाता है लेकिन मतर तीन सीटी में नहीं पकत है कि राइस तीन सीटी में हो जाता है और मतर छे से साथ सीटी लगता है पकाने में और ये नमक डाल दिया थोड़ा सा ताकि प्याज और टमाटर अच्छे से भून जाए और मतर भी पक जाए नमक डाल देने से न कोई चीछ जल्दी पक जाती है और ये मसाले हलदी पौडर, लाल्मिश पौडर, जीरा पौडर गरम असला पौडर अपने स्वाधन सब्सार डालें जितना खाना आप पसद करते ह One तीक that मीठा उसके हिसाब से डालें तो हम अपने स्वाब मसाल लाल में पाउडर डाले और इसे हम चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे जब तेक मसाले पक न जाए और इसमें आलू भी हम आड़ कर देंगे अब भी क्योंकि आलू को भी तो भूनना पड़ेगा थोड़ा सा मसाले के साथ ताकि मसाले अगर का फ्लेवर आलू में भी थोड़ा सा आये नहीं तो आलू सिंपल सा उबला हुआ जैसा लगने लगेगा आप नहीं भूनोंगे तो तो इससे हम भूनने देते हैं थोड़ी देर तो मत्र भून जाया है जबतर मत्र भून रहा है जबतर हम चावल दो लेते हैं कि मत्र भून किया है और आलू अबरे भी डाल दिया है हमें चावल दो के साइड में रख दिया और यह देखिए सबजी भी लगभग भून गया है तो इसमें हम चावल डाल देते हैं मतलब सब्ची होता है ना बस आलू मसाले थोड़े से भून दो पक जाए और उसके बाद से चावल डाल कर दो चावल डाल करके जस थोड़ी दे चलाते हुए भून लो ऐसा नहीं कि बहुत भून नहीं और सिटी लगा दो पक जाएगा तो यह गया इसमें सारे के सारे उसके बाद से आप चाहो तो चला सकते हो अच्छे से चलता है ना पान डालने के बाद और एक बात हम कहना चाहेंगा आप मटर का पुलाओ बनाओ ना तो खास करके मटर का पकने का ज्यादा ध्यान दे कि मटर पका है कि नहीं वैसे ही काबुली चने का पुलाओ बनता है न तो देखिए इसमें हमने पानी डाल दिया और इसका color देखो आप लो olmuş कितना अच्छा दिख रहा ऐसे लग रहे बिर्यानी बन रहा वैसा वाला color दिख रहा मतलव यह color बहुत ही अच्छा लगता है मुझे तो आप इसमें हम डाल देंगे धनिया-पत्ता इस टाइम न हम मोटी पतली वाली डंठल नहीं करेंगे, सारी की सारी धनिया पता जाएगा इसमें, क्योंकि पुलाव है न दुबारा नहीं पढ़ता है धनिया पता, ये लास्ट टाइम है धनिया पता डाल लेगा तो राइस डाल दिया है बस डगन लगाना है और सीटी लगाना है तो दो से टी लगाएंगे इसमें हम ये साफ पर लेने तो सीटी अच्छे से नहीं आता है अकर एक भी चावल का दाना तो पर तो पर तो पर ये प्रॉबलम होती है न जल्दी खाराब हो जाता है हम लोग का ऐसा एक और था ये नुमेनियम अला भी घराब हो गया और ये भी देखें यह यहां से ना फट रहा है ये निकल जाता है बागी सब चीजे अच्छे रहते हैं बट वही दिक्कत रहता तो इसमें लगा रहा है और दो से तीन सीटी आने तक पकाई तो इसके पास इसमें दो से बाटेंगे थोड़ी देर आराम करेंगे जब बन जाएगा तो या तो अचार के साथ खाएंगे सालड खीरा नहीं असाजा मंगाया नहीं था बूल गया है अचार के साथ ही खाना पड़ेगा नहीं तो कुछ देखते हैं अगर होगा तो मुझे रायता बाट कोई बात नहीं पुलाओ ही केवल खाएंगे बहुत थी लगएगा तो फुलाओ बंड जा है यह बंड कर लिया है और यह पार्थ देखिए आप लो क्या करेंगे। पार्थ कहा है बहुत देखिए देखियो क्या गर्रा कृट है जैसे हम को पार्द कॉत बढ़ में तो उनका मेटिंग इस्टार्ट होने वाला है, बोल रहा है कि हम बोलना है इस्टार्ट करें तुम लोग छूप हो जाना यही होता है अभी अजहना काया है आप किसमे खाना है एक अएकल लगेे लिगाश शुर्णास कीала एक अच्छिनग ते बोल निकल气 निए ऑ। मताला मेटियून लेकेफवल लगेसन आप करें एकल नियागा थक्तित करें तो बोल रहा है। वाव देख मचाओ ले आपलोग वहती यम्मी देख लेखो आपलोग अटर की पुलाओ दिखा लेखा तब देखा तो हम खाना खागे आपने को बदाते हैं कि आज का फुलाउ कैसा लगार है तो कम क्या है देखने से भुट है कि whole email भुबभी बहुत सुन्दर हा है बनलब सुगंद्ध जू बहुत अच्छी आहे तो हम इसे आचार के साथ खा रहे है, देख रहा है, अचार के साथ काया लग रहा है और मुमे पानी आ रहा है जह रहा हम नहीं है, जोले छाब है रहा है अचारे साथ तो बहुत अच्छा लगा अपसीन बल्दादें सिंपल भी अच्छा लगे आप लो ट्राइ कर सकते हो तो हम जा रहे हैं अभी उनके लिए मुंगफली भूजने चाय बनाने दूधाने वाला है अच्छा बनाना था तो इसलिए नहीं पोच्छा सोचा कि जब उनका आएगा तो पोचेंगे और खाना खाने के बाद आज कल पता ना क्यों नीद लगने लग रहा है तो आने के बाद हम सो गया थे गंटा लगभग यह पास उस्टोने देता थोड़ी नहीं देखिए आ गया पाइड और सब करते हो इसका दीन भर का यही रहता है इतना होड़ गम्प मचाता है आकेली कि आप लोग सोच नहीं सकते हो क्या कर दा कि अधि हग लगना खालत थे तो थे लेगन टीक है अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना बहुंगे, थांक्योव बाइक राजीन वीडियु तब मिलते हैं कले एक ने ब्लॉग में तब तक के लिए बाई-बाई बाई करें प्लाइं किसका देख